नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, नमो बुद्धाय। मेरा नाम है राहुल कुमार। आप देखना शुरू कर चुके हैं National India News. इस वक्त मैं मौजूद हूं लुधियाना शहर के आत्मनगर विधानसभा में। मेरे साथ यहां मौजूद है कांग्रेस के प्रत्याशी कमलजीत सिंह करवाल जी। मैं सबसे पहले सर स्वागत करूंगा आपके हमारे समय हमारे साथ विभिन्न मुद्दों पर बात करने के लिए और हमें समय देने के लिए।
धन्यवाद जी आपका।
सर सबसे पहला सवाल, कल हमने देखा सिमरजीत सिंह बैंस कहीं ना कहीं काफिले पे हमला कराते हैं और उनके जो मुठभेड़ की खबरें आ रही है मीडिया में, आप ऐसे पूरे मामले पे क्या प्रतिक्रिया देना चाह रहे हैं?
गुंडागर्दी कर रहा, हार रहा, हारने की वजह से वो फ्रस्ट्रेशन वो सामने आ रही है, जिसकी वजह से ये किसी ना किसी तरह से जीतने के लिए हाथ पांव मार रहा है।
जी। जी।
लेकिन अब वो समय निकल गया, जो समय में काम करके लोगों को दिलों में राज करना चाहिए था, वो समय अब निकल गया। अब वो जीतने वाली पोजीशन में नहीं, अब हारने वाली पोजीशन में है, इसलिए ये पंगे कर रहा सारे।
सर सिमरजीत सिंह बैंस मौजूदा विधायक भी है, मौजूदा विधायक इस तरह के कृत्य करें रोड पर, जनता में किस प्रकार के सर भय की स्थिति जाएगी, आप इसे किस प्रकार देखते थे?
इसीलिए तो लोगों ने अभी मेरे को लगता कल का जो एपिसोड हुआ है उसके बाद इसकी पाँच चार हज़ार वोट और भी कम हो गई है।
हम्म। जी।
इसीलिए कम हुई है कि अगर एक लोगों का नुमाइंदा ऐसे काम करेगा तो फिर लोगों को क्या समझाएगा, कैसे देश का हालात सुधरेंगे जहाँ नेता लोग ही ऐसे गोलियाँ चलाएंगे।
हम्म। हम्म। जी।
तो इसकी वजह से अभी लोगों में इसका जो विश्वास और भी टूट गया।
सर पंजाब की अनेक विधानसभा से मैं होता हुआ आया, देखा कहीं ना कहीं चरणजीत सिंह चन्नी और तमाम जो कांग्रेस के बड़े लीडर हैं उनका कहीं ना कहीं इस बार बूम अलग ही दिख रहा है। लेकिन सर आपसे मेरा एक सवाल है, जिस तरह से तमाम जो युवा हैं वो अब धीरे धीरे कांग्रेस के साथ लग रहे हैं, इस बार युवाओं को साधने के लिए, खासतौर पे युवा पीढ़ी को साधने के लिए आपका क्या रोड मैप है?
तो युवा को लिए रोड मैप तो जो आने वाले समय में जो पार्टी के मेमोरेंडम आ रहा है उसमें जो होगा उसके हिसाब से यूथ के लिए काम किया जाएगा।
हम्म।
लेकिन हम अपनी तरफ से जो अपने क्षेत्र में नौजवानों के लिए जो भी नौकरियां उसके लिए काम करेंगे, उनके बिजनेस के लिए कोई ना कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी है वो लेके आएंगे, ताकि जो नौजवान हैं हमारे वो विदेशों की जाने की बजाय यहाँ रह के काम करें, उनका फ्यूचर यहाँ पे उनको अच्छा बना के देने के लिए कोई ना कोई अच्छे प्लान करेंगे।
हम्म। हम्म। सर नशे का मुद्दा पंजाब की सियासत में कई सालों से गरमा रहा है, इसे आप किस प्रकार देखते हैं? क्योंकि युवा जिस तरह से नशे में जा रहा है, शिक्षा में कहीं ना कहीं पिछड़ रहा है पंजाब, कहीं ना कहीं कांग्रेस ने पूरी कोशिश की, भरसक प्रयास करे चन्नी साहब ने, कैप्टन साहब ने, इस पूरे माध्यम पे आपकी क्या राय है?
तो देखो, पहले से तो काफ़ी कंट्रोल है, ये नहीं है कि पहले भी जितना बोला जाता था शायद उतना नहीं था, लेकिन फिर भी काफ़ी कंट्रोल है।
हम्म। जी।
अभी जिसके पास ऐसी कोई कोई नशा बेचता पकड़ा जाता है उसके ऊपर बहुत सख्त कार्रवाई आजकल हो रही है। जी कांग्रेस की सरकार बनने के बाद काफ़ी अच्छा कंट्रोल किया कांग्रेस ने।
हम्म। जी सर, आम आदमी के प्रत्याशी जो सीएम फेस में है भगवंत मान कह रहे हैं कि कांग्रेस में आपसी कलह मचा हुआ है, दो दो सीएम फेस बनाने के बाद एक एससी समुदाय के सीएम को फेस बना दिया जाता है ताकि एससी वोट कहीं ना कहीं जुड़े। आप इस प्रतिक्रिया पे अपनी क्या राय देना चाह रहे हैं?
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, दोनों अच्छा मिलके काम कर रहे हैं, कोई ऐसी घमसान वाली कोई बात नहीं है।
हम्म।
दोनों ने अच्छा लोग दोनों को पसंद करते हैं और चरणजीत सिंह चन्नी की अपनी एक इमेज है, Navjot Singh Sidhu की एक अपनी इमेज है, तो पार्टी दोनों को कहीं ना कोई बड़े ओहदों पे ऊपर एडजस्ट करेगी और और दोनों मिलके काम कर रहे हैं और अच्छा होगा पंजाब के लिए जो मिलके काम कर रहे हैं।
जी। हम्म। जी। सर, पंजाब के कई सारे मुद्दे हैं, लगातार हम तमाम मुद्दों पर बात भी करते हैं, मेरे और भी प्रत्याशियों से बात हुई है। महिला सुरक्षा को लेकर कहीं ना कहीं पंजाब अभी भी उस स्थिति में नहीं आ पाया जिसे अभी खुद आम आदमी पार्टी कह रही है कि दिल्ली के विकास मॉडल पे हम कार्य करेंगे, महिला को सुरक्षा दिलाएंगे, तमाम मुद्दों पर कहीं ना कहीं प्रखर होंगे। आप इस पर किस प्रकार देखेंगे?
मैं कहता हूँ जो महिला यहाँ पे इंडिपेंडेंट आज़ादी जिससे रह रही है वो दिल्ली में नहीं रह रही।
जी।
कोई ऐसा मुद्दा आपके पास, कोई ऐसा केस आया कि पंजाब में महिला को सुरक्षित नहीं है?
हम्म।
ऐसा कोई भी इशू नहीं आज तक आया।
हम्म।
ये सारे इशू आते हैं दिल्ली में ही आते हैं, यहाँ पे कोई ऐसा इशू नहीं है।
तो कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी पूरा प्रोपेगेंडा इस्तेमाल करने का प्रयास करे कांग्रेस के प्रत्याशियों के लिए।
देखो, एक हैरानी की बात है जो लुधियाना में आप कल को देखना, अगर लुधियाना में सिटी के अंदर छः विधानसभा क्षेत्र पड़ते हैं तो छः में से मेरे को ये लग रहा है कि छः के छः ही शायद वो एक छोड़ के पाँच पाँच जो सीटें हैं वो उनमें जो कांग्रेस के कैंडिडेट ही वो लेके गए हैं, उनके पास अपनी टीम ही नहीं है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। जी।
ये प्लेयर ये गेम तो खेल रहे हैं लेकिन विरोधियों की टीम के मेंबर लेके खेल रहे हैं, तो ये उसमें कितना सफल होंगे आप भी जानते हैं, कितना लोगों के लिए अच्छा कर सकते हैं आप भी जानते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर कांग्रेस ने उनको टिकट नहीं दी, वो काबिल आदमी नहीं है इसलिए उनको टिकट नहीं दिया, तो उनको इन्होंने टिकट दिया है, तो ये लोग पंजाब का क्या अच्छा करेंगे, क्या भला करेंगे।
जी। लेकिन सर, दिल्ली में बैठकर कहीं ना कहीं पार्टी के ऊपर, कांग्रेस के ऊपर इस तरह से वार करना, बार बार कहना कि दिल्ली मॉडल फ्री दूंगा, बिजली फ्री दूंगा, शिक्षा फ्री दूंगा, तमाम मुद्दों पर कहीं ना कहीं कांग्रेस को भी तो इस बात को देखना चाहिए ना। आला अधिकारी लगातार आला कमान पर बैठे हैं, वो इस बात को कहीं ना कहीं चिंतित है। आप इस पूरे मामले पर कहीं ना कहीं अपनी राय क्या देना चाह रहे हैं?
सो देखो, वो जो केजरीवाल है ना, वो बातों की कड़ी ज़्यादा बनानी जानता है, लेकिन पंजाब का सिस्टम अलग है, उसको इतना अच्छा रिस्पांस यहाँ पे मिलने वाला नहीं है।
हम्म। जी। हम्म।
जो वो बातें कर रहा है वो उसका यहाँ पे उसको कोई बेनिफिट नहीं मिलने वाला।
जी।
उसको जो ये वोट डलती भी है ना, अपोजिशन इतनी कमज़ोर है हमारी, उसकी वजह से वो वोट इसकी तरफ ट्रांसफ़र हो जाती है।
हम्म। जी।
लेकिन अंत में जो लास्ट वीक में जाके लोगों ने डिसीज़न लेना है, वो उन्होंने कांग्रेस के हक में ही लेना है लोगों ने।
हम्म। सर, मैंने सीएम साहब का रोड शो भी देखा था, तमाम लोग कहीं ना कहीं जो S C S T O B C वर्ग को जुड़ के आ रहा है, समर्थन में काफ़ी लोग भी हैं, जो ऐसे भी लोग हैं जो कहीं ना कहीं पहले रूठे हुए थे, कहीं ना कहीं अब मान चुके हैं। लेकिन सर, एक अहम मुद्दा ये भी है कि जो रोजगार की जो व्यवस्था है, पंजाब सरकार को पिछले काफ़ी समय से देखा जा रहा है कि रोजगार की व्यवस्था में कहीं ना कहीं जो युवा है वो पलायन करने पर मजबूर है, चाहे कनाडा हो, अदर कंट्री हो। आप इस पूरे मामले पर क्या प्रतिक्रिया कर रहे हैं?
सो देखो, ये ये तो प्रॉब्लम है ही है, इसमें तो कोई दो राय नहीं है।
जी। हम्म।
लेकिन फिर भी पंजाब गवर्नमेंट ने पिछले समय में काफ़ी कोशिशें की हैं, तो आने वाले समय में इसको और भी इम्प्रूवमेंट होगी ताकि नौजवानों को बाहर जाने से रोका जा सके और पंजाब की तरक्की और और अच्छी हिसाब तरीके से हो सके।
हम्म। सर, आपसे अंतिम सवाल, तमाम मुद्दों पर हम लोग बात कर रहे हैं, शिक्षा का एक मुद्दा है।
जी।
केजरीवाल साहब कह रहे हैं कि अगर आम आदमी की सरकार बनती है तो शिक्षा फ्री कर दी जाएगी, पंजाब को दिल्ली की तर्ज पे कहीं ना कहीं अच्छे कॉलेज, यूनिवर्सिटी, तमाम चीज़ें दिलवाई जाएगी। आप इस पूरे वाक्य को किस प्रकार देख रहे थे, क्योंकि आम आदमी पार्टी एक तरह से प्रखर होकर वार कर रही है।
सो ऐसा वो कहने वाले ही हैं, करने वाले कुछ नहीं है। वो तो यहाँ पे लेडीज़ को ये भी बोल के गए हैं कि हम हज़ार रुपया महीना देंगे, ये पॉसिबल ही नहीं है।
जी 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 जी। हम्म।
तो ऐसे झूठ मूठ बोल के लोगों की वोट लेके ये ऐसे चाहते हैं कि हम सरकार बना लें, लेकिन ऐसा कुछ भी पॉसिबल नहीं है, वो नहीं कर पाएंगे।
हम्म। हम्म।
लेकिन हमारी कांग्रेस पार्टी के पास स्ट्रॉन्ग टीम है, उनके पास तो टीम ही बहुत कमज़ोर है।
जी।
उनको जो उनकी टीम के प्लेयर अभी खेल रहे हैं वो उनको उनको इस चीज़ों की समझ ही नहीं है कि वो पंजाब को कैसे चलाएंगे।
हम्म।
तो इसलिए लोगों ने उनके ऊपर विश्वास नहीं करना। ये बातें करके ही सरकार बनाना चाहते हैं, लेकिन वो पॉसिबल नहीं है कि वो पंजाब में ऐसी सरकार बना पाएंगे, क्योंकि पिछली बार भी बहुत हल्ला गुल्ला था कि कांग्रेस आप आ रही है, आप आ रही है, आप रही है, लेकिन एंड में कांग्रेस आई।
हम्म। जी बिल्कुल।
इस बार भी ऐसा ही होगा, एंड में आके कांग्रेस के हक में ही लोग भुगतेंगे।
जी चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद सर, हमारे साथ यहाँ मौजूद थे प्रत्याशी जी, बहुत ही बेबाकी से उन्होंने सारे प्रश्नों के जवाब दिए और आप देख सकते हैं किस प्रकार तमाम विधानसभाओं से इस तरह की खबरें आ रही है। खुद मैंने भी कई सारी विधानसभाएं कवर करने का प्रयास किया, लोगों से बातचीत करने का प्रयास किया, तो कहीं ना कहीं ये साफ है कि कांग्रेस का आने वाला भविष्य बहुत ही उज्जवल है। ये मैं नहीं कह रहा, ये तमाम वो मीडिया रिपोर्ट, तमाम सर्वे कह रहा है। National India News की तरफ से मेरे सहयोगी सरवन कुमार के साथ राहुल कुमार की एक विशेष रिपोर्ट।
तो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि देश विदेश से जुड़ी खबरें आप मिस ना करें, क्योंकि कोरोना काल में दो गज दूरी, मास्क है जरूरी। नमस्कार।